इस्राइल और लेबनान के हिजबुल्ला समू के बीच तीखे हमले जारी हैं इस्राइल ने हिजबुल्ला के ठिकानों पर करीब 16 सो हमले किये हैं इन्वे से जादा महिलाओं और बच्चे समेट 500 से जादा लोगों की मौत हो गई हैं जबकि 1700 से जादा लोग खायल हुए हैं इस्राइली हमलों से दक्षणी लिबनान में जमकर तबाही मच गई है लिबनान में धमाकों के साथ कई मारते तहस नहस हो गई इसके जवाब में हिजबुला ने इसराइल पर 300 रोक इड़ाग दिये ये हमला बीते 18 साल में हिजबुला का इसराइल पर सबसे बड़ा हमला बताये गया हिजबुला ने ये अटैक इसराइल के लिबनान पर भीशड हमले के जवाब में किया इस बीच इराक में इसलामिक प्रतिरोध ने ड्रोन से जॉर्डन घाटी में हुए इसरैली सेने ठिकानों को निशाना बनाया समू ने अपने टेलिग्राम चैनल के जरी ताजा हमलों की जानकारी दी है प्रतिरोधी गुटो ने बताया कि ड्रोन हमला गाजा में फिलिस्तीनियों के समर्थन में और इसरैल के खिलाफ प्रतिरोध जारी रखने के लिए किया गया दावा तो ये भी है कि इसरैल के डिफेंस सिस्टम लडाकों के ड्रोन को रोकने में विफल रहे इसके चलते रेमन एयरबेस पर जबरदस धमाका हुआ है इसके इलाके में भी शणाग लग गई इसराइली मीडिया की माने तो ये पहली बार है जब इराकी प्रतिरोड ड्रोन ने रेमन एयरबेस पर हमला किया है इराकी लड़ाकों यही नहीं रुके इन गुटों ने उत्तर में एक महत्वपूर्ण लक्ष के खिलाफ भैंकर अल अरकप क्रूज मिसाइल से एक और हमला किया लड़ाकों ने इसराइल के कबजे वाले गुलान हाइट्स में एक रणनीतिक साइट पर भी आपरेशन चलाया प्रतिरोड ने बताया कि उसने अल अरपज कामिकेज ड्रोन से ज़ादा तर हमला किया समू ने कहा कि ड्रोन हमला उन नरसंगहारों के प्रतिशोद में था जो इसराइल नीहत्थे फिलिस्तीनी नावरी को खिलाफ कर रहा है लड़ाके कबजे वाली भूमी पर महत्वपूर्ण जगों को निशाना बनाना और नश्ट करना जारी रखेंगे बता दे कि इराक का इसलामिक प्रतिरोध तब से इसराइली ठीकानों पर हमले कर रहा है जब से इसराइल ने बीते साल अक्टूबर के शुरुआत में गाजा पर नरसंगहार युद शुरू किया था इसके लावा प्रतिरोधी लड़ाके गाजा में अमेरिकी समर्थन के प्रतिशोद में इराक और पडोसी सीरिया में अमेरिकी सैने ठीकानों पर भी हमला कर रहे हैं इस बीच इराकी प्रतिरोद ने बड़ा दावा किया है समूह ने कहा कि लेबनान के खिलाफ इसराइल की किसी भी संभाविज जमीनी कारवाय के खिलाफ हिजबुल्ला के साथ मिल कर सीधा टकराफ करेंगे इराकी प्रतिरोध ने ये फैसला कताइब हिजबुला, हरकत हिजबुला, अलनुजाबा और कताइब सयद अलशुहादा जैसे बाकी इराक में समुहों के कमांडर के साथ बैठक के बाद लिया है आपको बता दे कि इसराइल ने लेबनान पर हमलों की रफ्तार लगातार बढ़ाई है बीते सुमवार को इसराइली लड़ाको विमानों ने लेबनान के कई शहरों और गावों पर हमले किये थे कि जाल भड़ाई दे क्यातार में समुवां आपको र tú processoराइली साथ Forsch हुःान। झॉपटे बढ़ाईल्षियों इयो को बदेत들을 हम चरते से किमानेशतार भावों चरेंशनाया झालों चिखेँ झाल झाल